दोस्तों ओम नमः शिवाय। दोस्तों रोजाना अपना Rashifal देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन की बेल को दबा करके सेलेक्ट ऑल कर लें। Dhanu rashi वालों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 25 मई 2023 दिन गुरुवार के आपकी राशि के दैनिक Rashifal के बारे में कि आपकी राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है, किन किन चीजों से आज आपको सावधान रहना होगा, किन किन चीजों से आज आपको फायदा होगा, आपकी आज LOVE लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा, और साथ ही साथ आज आपका भाग्यशाली अंक क्या रहेगा, भाग्यशाली रंग क्या रहेगा, आज आपके लिए कौन कौन से उपाय लाभकारी साबित होंगे, और साथ ही साथ आज आपके भाग्य का आपको कितना प्रतिशत साथ मिलेगा, और साथ ही साथ आज आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, इन सभी की महत्वपूर्ण और सटीक जानकारी इस वीडियो के माध्यम से हम आपको देने वाले हैं। इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपकी राशि वालों के लिए आज का दिन। दोस्तों आज आपकी आर्थिक स्थिति काफी बेहतर रहने वाली है और आज आप समय पड़ने पर अपने कुछ मित्रों और रिश्तेदारों को भी आर्थिक सहायता करेंगे। नौकरी पेशा लोगों को अधिक लाभ मिलेगा। आज उन्हें मन चाही नौकरी प्राप्त होने से अच्छे धन लाभ के स्रोत भी जुड़ेंगे। आपको बता दें, कठिन परिश्रम से सभी काम आज समय पर आपके पूरे होंगे, लेकिन अनावश्यक खर्च बढ़ने से आर्थिक स्थिति थोड़ी प्रतिकूल हो सकती है। लेन देन में आज आप सावधानी बरतें। परिवार का माहौल अच्छा रहेगा, लेकिन दोस्तों से कुछ मामलों में अनबन भी हो सकती है। संवेदनशील मामलों में आज आपको बहुत संभल कर चलने की आवश्यकता है। साथ ही साथ आज आपकी वित्तीय स्थिति में काफी सुधार आ जाएगा। आकस्मिक धन लाभ प्राप्ति के अवसर आज आपके जीवन में आएंगे, जो भविष्य में आपके लिए एक बेहतर आर्थिक जीवन का मार्ग प्रस्त करेंगे। साथ ही साथ शिक्षा के लिए आज का समय बेहतरीन रहेगा और आज आप अच्छी उपलब्धियां प्राप्त करेंगे। साथ ही साथ आपको बता दें, आज आपको अपने भाई बहनों का पूरा सहयोग प्राप्त होगा और समाज में आपका और आपके परिवार का मान सम्मान भी बढ़ेगा।
आपको परिवार की जरूरतों को ध्यान में रखकर आज कार्य करना होगा, जो कई बार आपके नियंत्रण से बाहर होगी और इसके लिए आप आज परेशान भी हो सकते हैं। आपके मन में जल्दी पैसा कमाने की तीव्र इच्छा पैदा होगी। यह अच्छा वक्त है जो आपके लिए कामयाबी और खुशहाली लाएगा। अपने उद्देश्यों की ओर शांति से बढ़ते रहें और आपको सफलता अवश्य मिल जाएगी। अगर हालात का आप सामना धैर्य से करने करेंगे तो आपको अच्छे परिणाम की प्राप्ति होगी। आपको बता दें, कामकाज के नजरिए से आज का दिन वाकई में ही सुचारू रूप से चलेगा। साथ साथ कुछ तनाव और मतभेद आपको चिड़चिड़ा और बेचैन बना सकते हैं। आप अपने परिचितों पर अपने फैसले थोपने की कोशिश करेंगे तो आप अपने हितों को ही नुकसान पहुंचाएंगे। सुनी सुनाई बातों पर आंख मूंद कर यकीन ना करें और उनकी सच्चाई को भली भांति परखें। वाणी पर आज आपको संयम रखना होगा, अन्यथा कलह होने की भी संभावना रहेगी। साथ ही साथ इस समय में जो कुछ कार्य हो रहा है उसे सफल बनाने का आज आपको प्रयास बेहतर करना होगा। आपको बता दें, कुछ बिगड़े हुए कामों को सुधारने की आज संभावना है। विपरीत परिस्थितियों में भी कुछ धन लाभ के अच्छे अवसर आपको प्राप्त होंगे। साथ ही साथ संसाधनों पर खर्च होने से मानसिक अशांति तथा तनावपूर्ण स्थिति हो सकती है। आत्मविश्वास के अभाव में किए गए कार्यों में रुकावट तथा बाधा उत्पन्न हो सकती है। व्यवसायिक दृष्टि से समय सामान्य रहने वाला है। कोई नए कार्य योजना को विस्तार देना परेशानियों का कारण बन सकता है। दोस्तों, बात करें आज आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, तो दोस्तों आपको बता दें, आज आप अपने रिश्ते को एक नई रचनात्मकता देंगे और उसको मजबूत बनाएंगे। इस दौरान आप एक दूसरे के प्रति अत्यधिक आकर्षण भी महसूस करेंगे, लेकिन ध्यान रखें, मर्यादित आचरण करना ही सर्वथा उचित रहेगा। साथ ही साथ आपको बता दें, आज किसी तरह की यात्रा या फिर किसी तरह की शॉपिंग इत्यादि को लेकर कहा सुनी भी हो सकती है। ऐसे में आपको मधुर संबंध बनाए रखने का प्रयास करना आवश्यक है। आपके प्रयास से स्थितियां अनुकूल हो सकती हैं। जी दोस्तों, आज आपको अपने प्रियतम को यह महसूस कराना होगा कि वास्तव में ही यह रिश्ता आपके लिए काफी महत्व रखता है और आपका प्रियतम ही आपके लिए सब कुछ है। दाम्पत्य जीवन के लिए यह समय अनुकूल रहेगा।
प्रेम संबंध मजबूत होंगे और दाम्पत्य जीवन में मधुरता आएगी। प्रेम जीवन के हिसाब से देखा जाए तो आज का दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा दिन साबित होगा। साथ ही साथ दोस्तों बात करें आज आपका व्यवसाय कैरियर कैसा रहेगा, तो दोस्तों आपको बता दें व्यापार धंधा आज अच्छा चलेगा और आकस्मिक धन लाभ के योग रहेंगे। कार्य क्षेत्र में नई जिम्मेदारियां मिलेंगी और सभी कार्य सफल होंगे। साथ ही साथ प्रॉपर्टी में निवेश आपको लाभ देगा। जहां दोस्तों यदि आज आप किसी प्रॉपर्टी में निवेश करते हैं तो भविष्य में उसका लाभ मिलेगा आपको। आप आज निवेश भी कर सकते हैं, समय अच्छा है। साथ ही साथ शेयर सट्टे से आज आप दूर रहें। और आपको बता दें हालांकि कार्यभार की आज अधिकता रहेगी, जिसके चलते मेहनत आज आपको अधिक करनी पड़ सकती है और पूरा दिन भागदौड़ में बीतेगा। कामकाज के सिलसिले में किसी छोटी यात्रा पर भी आज आपको जाना पड़ सकता है। साथ ही साथ आपको बता दें कारोबार विस्तार की योजनाएं आप बना सकते हैं। जमीन जायदाद संबंधित कार्यों के लिए समय अच्छा है, परंतु सावधानी बरतें आप। साहस और उत्साह के साथ पद पोजीशन प्राप्ति के भी आज योग बन रहे हैं। आपको बता दें आज आपको नौकरी प्राप्ति के भी योग हैं। जो लोग बेरोजगार हैं उन्हें नौकरी प्राप्ति के भी अवसर प्राप्त हो सकते हैं। आपको बता दें यदि आप नौकरी करते हैं तो नौकरी में प्रमोशन मिल सकता है, वेतन वृद्धि हो सकती है। नौकरी वालों के लिए बहुत ही अच्छा दिन साबित होगा आज। और अब बात करें तो दोस्तों आज आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, तो दोस्तों आपको बता दें स्वास्थ्य के लिहाज से आज आप अच्छे बने हुए रहेंगे। आज आपका स्वास्थ्य आपका भरपूर साथ देगा। आपको अपने प्रयासों के द्वारा अच्छी कामयाबी की भी उम्मीद है, परंतु आप कोई भी ऐसी चीज ना खाएं, तेज मसालों का प्रयोग ना करें जिससे पेट से संबंधित कोई शिकायत आपको हो सकती है। तो सेहत के मामलों में सावधान भी रहने की आपको आवश्यकता है। कम भोजन लें, समय समय पर लें, लाभ मिलेगा आपको। दोस्तों अब बात करें आज आपके लिए भाग्यशाली अंक क्या रहेगा, तो दोस्तों आपको बता दें आज आपके लिए भाग्यशाली अंक रहने वाला है छह। और अब बात करें आज आपके लिए भाग्यशाली रंग की, तो दोस्तों आज आपके लिए भाग्यशाली रंग रहेगा सिल्वर। और आज आपके लिए कौन कौन से उपाय लाभकारी साबित होंगे, तो दोस्तों आपको बता दें आज आपके लिए उपाय हैं पारिवारिक जीवन की खुशियां हेतु आज आप दूध, मिश्री, सफेद गुलाब के पुष्प किसी धर्म स्थान में चढ़ाएं, आपको लाभ होगा। और साथ ही साथ चंद्र उदय के बाद चंद्रमा की किरणों में बैठकर खीर खाने से पारिवारिक सुख बढ़ता है।
और साथ ही साथ यदि आप किसी जरूरतमंद को आज खाने की कोई भी चीजें अपने श्रद्धा सामर्थ्य के अनुसार देते हैं तो आपको नौकरी से संबंधित कोई परेशानी है उससे छुटकारा मिल जाएगा। जरूर करें इन उपायों में से कोई भी एक उपाय, लाभ होगा आपको। और दोस्तों बता दें आज आपको भाग्य का कितना प्रतिशत साथ मिलेगा। तो दोस्तों आज आपका भाग्य मीटर बता रहा है कि आज आपको आपके भाग्य का पूरे 95% साथ मिलेगा। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ।